हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो ये है कि जब आप एक घर को बनाते हैं तो आपने देखा होगा कि घर में अलग-अलग हाइट पे कुछ अलग-अलग तरह के Beam होते हैं। उन सभी Beam के नाम क्या होते हैं, उनका काम क्या होता है, साइज़ क्या हमें देना चाहिए, किस Beam को देते समय क्या बातें हमें ध्यान में रखनी चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आपको वो सभी चीज़ें समझाने वाला हूँ, साथ ही साथ आपको प्रैक्टिकल वो चीज़ें दिखाता हुआ चलूँगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक बात ऐसी भी बताऊंगा जिसमें आप कुछ पैसा भी बचा सकते हैं, वो चीज़ अप्लाई करके आप अपने घर को बनाते समय। तो वीडियो में एंड तक बने रहना और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जब आप किसी भी घर को बनाते समय जो Beam देते हैं पहला, वो मोस्टली जो रहता है वो Plinth beam रहता है, ठीक है। कुछ एक Beam इसके नीचे भी रहता है जिसको ग्रेड Beam या ग्राउंड Beam, ग्राउंड Beam बोलते हैं, बट वो हर घर में नहीं दिया जाता क्योंकि घर किसी का बहुत ज़्यादा डाउन पोर्शन में बना हुआ है ज़मीन से, तब वहाँ पे दिया जाता है। बट यहाँ पे आप जो देख रहे हैं पहला वो है Plinth beam. अब Plinth beam जो पहला Beam आप नीचे से देख रहे हैं उसी को कहते हैं। अब इस Beam का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि ये एक प्लिंथ लेवल पे दिया जाता है। बिल्डिंग में एक लेवल होता है जो कि प्लिंथ लेवल होता है और उस पर जो Beam दिया जाए इसीलिए इसको Plinth beam बोलते हैं। अब इस Beam का काम क्या होता है कि जो भी बिल्डिंग में Column होते हैं उनको आपस में बांधे रखना। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जितने भी Column है Beam हर Column से होता हुआ गुजर रहा है, तो यानी कि एक बाउंडेशन मिल जाती है। अब यहाँ पे क्या होता है कि एक कारण और भी है, जैसे कि आपने देखा होगा घरों में दीवारों में काफ़ी बड़ी-बड़ी क्रैक आ जाती हैं, कुछ छोटी क्रैक होती है, कुछ बड़ी क्रैक होती हैं, तो वो क्या होता है एक सेटलमेंट होने के कारण रहता है। अब ये सेटलमेंट जो होता है वो हमारा ज़मीन बैठने की वजह से होता है, लेकिन अगर आप वहाँ पे Plinth beam देते हैं तो सेटलमेंट जो रहता है वो नहीं होगा, आपका जितना भी लोड है वो Plinth beam पे होगा। इसलिए यहाँ पे क्या हुआ कि जो भी लोड आएगा वो Plinth beam ट्रांसफ़र करेगा बाकी अदर Column पे। तो इसलिए ये जानना और ये देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है घर में। अभी आपको मैं दूसरे Beam की बात करूँ, जैसे कि आप ऊपर देख रहे हैं, इससे थोड़ा सा आपको आठ फीट की हाइट पे दिख रहा होगा। ये Beam होता है एक Lintel beam जिसको बोलते हैं, जो डोर और विंडो होती हैं उनके ऊपर डाला जाता है। कुछ लोग उसको Tie beam भी बोलते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे जितनी भी चौखट जो डोर फ्रेम है या विंडो फ्रेम है उनकी हाइट जो रहेगी टॉप सिल जो उसका Lintel लेवल है वो आठ फीट है, तो इसलिए इसको आठ फीट पे Beam दिया गया है। ये क्या काम करता है कि जो भी आपकी दरवाजे लगते हैं, विंडो लगते हैं, तो उसके ऊपर उसके हिस्से में कुछ जगह खाली छोड़ी जाती है क्योंकि वहाँ पे हम जो है अपना डोर विंडो को लगाते हैं। अब उस, उस उसकी वजह से ऊपर जो दीवार चिनी जाती है या उसका जो Brick work होता है उसका लोड भी आता है, तो वो डायरेक्ट चौखट पे ना पड़े इसलिए यहाँ पे Beam दिया जाता है, तो वो ट्रांसफ़र कर देता है बाकी अदर दीवार पे। तो ये जानना ज़रूरी हो, ये देना ज़रूरी काफ़ी ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे आपने कुछ चीज़ें मिस करी होंगी जो बाहर की साइड आपने देखा होगा कि जो भी विंडो की जगह छोड़ी गई थी उसके ऊपर आपको एक chajja भी दिया जाता है, वो मैं ऐड कर रहा हूँ यहाँ पे एडिशनल ताकि वो आपको पता चल सके। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पे जो घर के फ्रंट में एक विंडो दिख रही है, इस विंडो में एक chajja दिया हुआ है। इसका साइज और इसकी मोटाई क्या रखनी चाहिए वो थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। ये chajja देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी इसलिए हो जाता है क्योंकि जो भी आपका बारिश का मौसम रहता है तो धूप भी डायरेक्ट नहीं पड़े या फिर बारिश भी अंदर विंडो पे डायरेक्ट ना पड़े, तो इसलिए उससे बचाव करने के लिए ज़रूरी है। अगर यहाँ पे मैं बात करूँ इसके चौड़ाई की बाहर को निकालने की, तो आप डेढ़ फीट से दो फीट chajja बाहर निकालें, इससे ज़्यादा chajja इसका ना निकालें, ठीक है। इससे ज़्यादा आप निकालते हैं तो इसको सपोर्ट तो इतना होता नहीं क्योंकि पीछे दीवार पे ही टिका होता है और एक Beam दिया होता है। ज़्यादा लेंथ आप निकालते हैं तो ये झुक जाता है, अक्सर मैंने साइडों पर देखा है। और इसकी मोटाई की बात करें तो दो से ढाई इंची ही रखें, इससे ज़्यादा आपको मोटाई रखने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ विंडो के छज्जे की बात कर रहा हूँ, ना कि छत के छज्जे की। तो आपने देखा कि जो भी आपको था ये Lintel beam तक हमने Beam की बात कर ली। अब आप बात कर लेते हैं जो टॉप Beam होता है, जैसे कि जिसको Slab beam भी बोलते हैं। अब ये Beam सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वैसे तो सभी Beam वो जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी यहाँ पे मैं साइज़ की बात करूँगा वो एंड में करूँगा अभी थोड़ा, पहले मैं बता देता हूँ किस Beam का क्या इंपॉर्टेंस है। जैसे कि आप देख रहे हैं जो Slab beam होता है ये हमारी स्लैब डालते समय ही दिया जाता है। अभी आपको दिख ही रहा होगा कि यहाँ पे सरिया बन चुकी है और यहाँ पे ये Beam दिया जा रहा है। ये क्या करता है कि जो भी आपके पोर्शन होते हैं, स्पेस होता है, स्पैन होता है, चाहे वो रूम का स्पैन है चाहे वो आपका लॉबी है, तो जो छत डाली जाती है वो उसको पकड़ के बांध के रखता है, पकड़ के रखता है। अब अगर मान लो ज़्यादा स्पैन है और आपका कुछ भी समझ लो, तो क्या होगा कि जो छत है आप अगर दीवार पे ही टेक देते हो तो हल्का सा झुकाव आता है, तो वो नीचे उस पर मोमेंटम पड़ने की वजह से झुकाव करेगा, लेकिन ये Beam उसको पकड़ के रखता है। यानी कि अगर हम बात करें तो हमारे छत को पकड़ के रखेगा, सारे Column Beam को, जो काम हमारा Plinth beam नीचे कर रहा था सारे Column को पकड़ने का, ऐसे ही हमारा जो Slab beam होता है वो भी ये काम करता है और साथ ही साथ छत को भी सपोर्ट करता है। अब कुछ लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि बिना Beam के ही छत डाल देते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा गलती है। और वो क्या करते हैं इसकी जगह कि जो भी छत में Beam होता है लटक Beam, उसको ना देकर हिडन Beam से काम चलाते हैं। बट मैं यहाँ पे कहूँगा कि आपको ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये सबसे बड़ी गलती है, क्योंकि छत में आपने क्रैक आने की संभावना देखी होगी, तो वो यही सब चीज़ें होती हैं। अगर आप किसी भी बिल्डिंग का chajja बाहर को निकाल रहे हैं, घर का chajja निकाल रहे हैं, तो भी वहाँ पर आपको क्या है कि Beam देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। छज्जे के ऊपर हम आगे बात करेंगे, क्योंकि chajja जो है वो एक अलग टॉपिक है। अभी यहाँ पे हमने ये Slab beam और Plinth beam और हमने जो है Lintel beam के बारे में बात कर लिया, नाम भी हमने बता दिए। अभी आपने एक चीज़ आपको यहाँ पे कंफ्यूज करेगी कि सर जो डीपीसी होती है वो क्या हमें अपने घर में देनी चाहिए या नहीं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे Plinth beam दे रखा है, फिर भी डीपीसी यहाँ पे दी गई है। तो इसके पीछे ना एक आपको चीज़ समझनी पड़ेगी, वो क्या है मैं थोड़ा सा बताया, क्योंकि मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ तो डीपीसी भी मैं ऐड कर देता हूँ ताकि यहाँ पे आप कंफ्यूज ना रहें। जब आप एक घर को बनाते हैं तो आप उसका एक लेवल डिसाइड करते हैं कि भाई इतने लेवल पे हमें जो है अपना घर का फिनिशिंग फ्लोर लेवल रखना है, तो वहाँ पे क्या उस हिसाब से आप Plinth beam देंगे तो फिर आपको डीपीसी देने की ज़रूरत नहीं है। अब कहीं कहीं क्या होता है, कुछ लोग उनका प्लान चेंज हो जाता है, या तो कि वो डीपीसी Plinth beam देने के बाद उनका प्लान ये होता है कि नहीं हम अपने फ़र्श का लेवल या फ्लोर का लेवल थोड़ा सा उठाना चाहते हैं ताकि फ्यूचर में हमारा रोड्स ऊपर हो तो दिक्कत ना पड़े, घर नीचे ना हो। तो उस कंडीशन में जो आपका फिनिशिंग लेवल था Plinth Beam जहाँ तक उसको कंट्रोल करता, नमी को रोकता, फिर वहाँ पे आपको डीपीसी देना ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जो मिट्टी है वो आपकी नीचे वाले Plinth Beam से ऊपर तक डाली जाएगी, तो जो नमी है वो ऊपर चलेगी, इसलिए इस नमी को रोकने के लिए डीपीसी देना ज़रूरी है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कि जो उसका भरान किया जाएगा वो Plinth Beam से ऊपर तक किया जाएगा, तो उसी मिट्टी के नमी को रोकने के लिए यहाँ पे डीपीसी दी गई है। बाकी कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अपने घर में Plinth Beam भी दें और डीपीसी भी दें, तो यहाँ पे मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। तो अभी हम बात कर लेते हैं, जो भी हम Beam की बात कर रहे थे उन सभी Beam के हमें साइज़ क्या रखने चाहिए, क्योंकि आप जब साइज़ पे काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न सी रहती है लोगों की। लेकिन यहाँ पे मैं आगे बढ़ने से पहले कहूँगा कि देखो साइज़ जो रहता है ना वो डिपेंड करता है कि भी आप अपनी बिल्डिंग किस पर्पज़ से बना रहे हैं। मैं यहाँ पे जो साइज़ आपको बताऊँगा ये आप अपने नॉर्मली घर जो एक मंजिल, दो मंजिल या मैक्सिमम आप तीन मंजिल तक के लिए कुछ साइज़ रिकमेंड करूँगा। बाकी आप मान के चलना दो मंजिल तो आप दे ही सकते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे Plinth Beam के साइज़ की। तो देखो Plinth Beam का साइज़ जो है वो आप जो भी आप घर बना रहे हैं वो डिपेंड करेगा Column टू Column दूरी कितनी है, बट मैं एक साइज़ रिकमेंड करूंगा जो कि है नौ बाई बारह इंची का। ये आप दो मंजिल तक घर में आराम से दे सकते हैं, आप चाहें तो तीन मंजिल में भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि नौ बाई बारह इंची का Plinth Beam आप दे सकते हैं। नौ इंची चौड़ाई रहेगी और इसकी जो हाइट रहेगी, डेप्थ रहेगी, वो बारह इंची रहेगी, इससे कम मत देना। और आप अगर एक मंजिल का घर बना रहे हैं तो उसमें आप नौ बाई नौ इंची का भी दे सकते हैं। बट यहाँ पर मैं एक चीज़ और बोलूँगा, Column टू Column दूरी जो है वो आपकी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैं कहूँगा कि पंद्रह फीट मैक्सिमम, इससे ज़्यादा आपको नहीं खींचना चाहिए। तो ये तो आपने जान लिया कि भाई Plinth Beam का साइज क्या होता है। अभी हम इसके साथ साथ ये भी बात करेंगे जो Lintel beam होता है, Lintel beam या जिसको डोर Beam बोलते हैं, जो हम अपने डोर विंडो के ऊपर देते हैं, जो अभी हमने बात करी थी उसके बारे में। तो यहीं पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप कुछ पैसा भी बचा सकते हैं। देखो यहाँ पे जो साइज़ दिया है ये काफ़ी ज़्यादा दिया है। यहाँ पे इसकी बात करें तो आठ इंची इसकी पूरी, सॉरी नौ इंची इसकी हाइट है, डेप्थ है, और नौ इंची इसकी चौड़ाई है। नौ बाई नौ का Beam दिया है और पूरे ही घर में ये घुमाया है। बट यहाँ पे मैं रिकमेंड करूँगा कि आपको पूरे घर में घुमाने की ज़रूरत नहीं है। Plinth Beam जो, जो आपका डोर Beam या Lintel beam है, ये जहाँ पे दरवाज़ा है या जो विंडो है उससे आप एक एक फीट एक्स्ट्रा दे सकते हैं। पूरे दीवार पर आपको घुमाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप एक फ्रेम स्ट्रक्चर ऑलरेडी बना रहे हैं, आप उसमें Column भी दे रहे हैं, छत में Beam भी दे रहे हैं और आप साथ ही साथ Plinth Beam भी दे रहे हैं। बट यहाँ पे किया गया है तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे घर को कोई मजबूती में नुकसान पहुँचेगा, मजबूत तो आपका वैसे भी घर बनेगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ी कॉस्ट ही आपकी पड़ी है जो कि ज़्यादा मेरे को महसूस हो रहा है कि ये आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ये आपका हो गया प्लिन, Lintel beam के बारे में। अभी छत के Beam की बात करें तो छत का Beam जो रहेगा देखो वो रिकमेंड करूंगा नौ बाय बारह इंची का कम से कम रहेगा, इससे कम मत करना। बाकी ज़्यादा से ज़्यादा वो डिपेंड करेगा आपके बिल्डिंग लोड के ऊपर, बिल्डिंग के स्पैन के ऊपर। तो आपने ये जाना कि किस Beam का साइज़ हमें कहाँ क्या रखना चाहिए और किस Beam का क्या काम होता है और कहाँ पे आप कुछ अपनी कॉस्ट को डिडक्शन कर सकते हैं बिना किसी मजबूती से कॉम्प्रोमाइज़ करके। तो इस वीडियो में आपने बहुत सी नॉलेज ले ली है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, चैनल को विजिट जरूर करना, क्योंकि बहुत सी वीडियो आपको ऐसी मिलेंगी जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। तो thank you for watching.